तो चलिए बनाते हैं आज साउथ का बहुत ही फेमस, बहुत ही डिलीशियस सा ये Bun Dosa recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है और सुबह के नाश्ते के लिए परफेक्ट है। तो चलिए आज की मज़ेदार recipe शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे रेगुलर राइस लेंगे जो हम घर में बनाते हैं। एक कप यहाँ पे राइस ले लिया है मैंने और इसके बाद यहाँ पे एक चम्मच हम डाल देंगे मेथी दाना। अब इसे हम अच्छे से धुल लेंगे और धोने के बाद चार से पाँच घंटे के लिए अच्छे से फूलने देंगे। तो देखिए चार से पाँच घंटे के बाद ये बहुत ही अच्छे से तरीके से फूल चुके हैं। तो इन्हें हम ट्रांसफ़र करेंगे मिक्सर ग्राइंडर में और इसका हम एक बहुत ही बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हमें इसका पेस्ट तैयार करना है, बहुत ज़्यादा इसे हमें पतला नहीं करना है। तो देखिए ये पिस करके रेडी हो गया है। इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में और अब हम इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए। आपको अगर नेचुरल फर्मेंटेशन के लिए रखना है तो आप इसे रात भर के लिए रख सकते हैं। तो हम इंस्टेंट बनाएंगे तो इसके लिए हम ले लेंगे यहाँ पे एक कप पोहा, जिसे हमने इस तरीके से धो लिया है। ये अच्छे से फूल गया है। ये पतला वाला पोहा है, अगर आपके पास मोटा वाला है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहीं इसी के साथ मैंने ले लिया है सूखा वाला नारियल। आ, अगर आपके पास ताज़ा नारियल है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसका एक बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो जार छोटा पड़ रहा था इसलिए मैंने बड़े वाले जार में पीस लिया है। अब जो हमने चावल पीस करके रखा था ना, उसमें हमें इसे मिला लेना है इस तरीके से। तो आप नारियल को ग्रेट करके ही ऐड करें, मैंने काट के ऐड किया था तो इसमें थोड़े थोड़े इसकी लम्स रह गए हैं, बच गया था इसका टुकड़ा, तो आप इसे ग्रेट करके ही ऐड करें। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इस तरीके से इसका बैटर तैयार कर लेंगे। जैसे इडली की बैटर होती है ना, बस उसी तरीके से हमें इसे तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा हमें इसे पतला नहीं करना है। तो आप चाहें तो इस सेम बैटर से आप चाहें तो डोसा भी बना सकते हैं। तो अब यहाँ डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच, एक छोटा चम्मच ले लिया है मैंने बेकिंग सोडा। ये फर्मेंटेशन का काम करेगा। हालांकि नेचुरल फर्मेंटेशन के जैसे तो इसका रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन इंस्टेंट अगर हमें बनाना है तो हम यहाँ पे एक चम्मच बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने एक एल्युमिनियम का कढ़ाई। वैसे तो ऑथेंटिकली इसे लोहे की कढ़ाई में बनाया जाता है, लेकिन हम बनाएंगे एल्युमिनियम की कढ़ाई में या फिर नॉन स्टिक कढ़ाई में। तो इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर दिया है और एक चम्मच की मदद से हम बस एक लैडल इस भर के इसमें ऐड कर देंगे और इसे ढक करके ऊपर सरफेस जब तक सूख ना जाए तब तक हमें इसे पका लेना है इस तरीके से। तो देखिए इसका ऊपर का जो सरफेस है वो बढ़िया से सूख चुका है। अब हम इसे उलट देंगे। वैसे तो आप चाहें तो बिना इसे दूसरी तरफ सेके भी एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा सेक दूंगी। लेकिन इससे सेकने से इसका जो क्रिस्पीनेस है वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है और खाने में और भी मज़ा आता है।
तो इसी तरीके से हम दोनों तरफ इस तरीके से सेक लेंगे और ये तैयार है हमारा Bun Dosa. आप इसे नारियल की चटनी के साथ या फिर एंजॉय कर सकते हैं सांभर के साथ। तो इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने दूसरा भी इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे भी हम इस तरीके से पलट लेंगे, दूसरे तरफ भी हम इसी तरीके से सेक लेंगे। ये बहुत ही झटपट और बहुत ही आसान nashta है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही जल्दी बन करके रेडी हो जाता है और बहुत ही स्पॉन्जी होता है। नेचुरल फर्मेंटेशन से तो ये बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी होता है। तो लीजिए बन के तैयार है हमारा ये बहुत ही डिलीशियस सा Bun Dosa. इसे मैंने सर्व किया है सांभर के साथ, आप इसे चटनी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए इसके अंदर का टेक्सचर कितना ही बढ़िया आया है, एकदम स्पॉन्जी, एकदम जालीदार और बना भी एकदम मुलायम है। ये देखिए। तो I hope आप recipe पसंद आई होगी। recipe पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।